मनमोहन सिंग का जो समय था उन्होंने उसको golden period कहा वो golden period क्यों था? वो golden period इसले था क्योंकि उस समय किसानों के बीच और सरकार के बीच partnership थी हमारे दर्वाजे, सरकार के दर्वाजे आपके लिए खुले हुआ करते थे बंद नहीं थे, आप हमारे पास आते थे और जो आपके दिल में था चाहिए वो किसान हो, मजदूर हो, आप आते थे सरकार के पास जो आपके दिल में था वो आप कह जाते थे उस समय के हिंदुस्तान में प्रधान मंत्री था, आज के हिंदुस्तान में राजा है प्रधान मंत्री सुनता है प्रधान मंत्री के दर्वाजे किसानों के लिए मजदूरों के लिए छोटे वियापारियों के लिए खुले होते हैं, बातचीत करता है और अपने लोगों से ये भी कह सकता है नहीं मैं मानता नहीं तुम्हारी बात गल्द बोल रहे हो मगर जब लोग सही बात कहते हैं तो फिर प्रधान मंत्री कहता है सही बात बोल रहे हो और अगर प्रधान मंत्री सब के लिए नहीं काम करता है तो वो प्रधान मंत्री नहीं हो सकता है आज नरेंद्र मोधी जी प्रधान मंत्री नहीं है, हिंदुस्तान के किसान एक साल ठंड में, कोविड में सडक पे खड़े थे, हाँ या ना, खड़े थे ना, प्रधान मंत्री ने उनसे बात करने की कोशिश तक की, ना, प्रधान मंत्री ने कहा, ये किसान है, ये मजदूर ह मैं राजा हूँ राजा किसान और मजदूर से बात नहीं करता है सचा है हिंदुस्तान की